Hello everyone, welcome to study double E, this is Jayant. I hope कि आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि क्यों जो SIN 90 होता है वो ऑलवेज इक्वल्स टू ONE होता है। देखिए, इसका जो बेसिक कंसेप्ट है, वैसे तो ये हमें क्लास टेंथ के अंदर बता दिया जाता है, सिखा दिया जाता है, समझा दिया जाता है, बट हम लोग जैसे जैसे हायर स्टडीज़ के अंदर बढ़ते जाते हैं और ट्रिग्नोमेट्री की जो एप्लीकेशन है वो ज्योमेट्री के अलावा हम लोग हमारे दूसरे फील्ड्स के अंदर यूज़ लेना चालू करते हैं, तो शायद कहीं ना कहीं पे ये हमारे पास के अंदर ब्रेन के अंदर ये चीज़ आ जाती है कि क्यों SIN 90 हमेशा इज इक्वल्स टू ONE ही होता है, चाहे किसी भी तरीके से उसको सॉल्व किया जाए, तो क्यों हम SIN 90 को हमेशा ONE मान के चलते हैं, क्यों? तो दरअसल इस क्यों का जवाब हमें क्लास टेंथ के अंदर ही दे दिया जाता है। देखिए, इस चीज़ को अब आप समझने की कोशिश करिएगा। मैं पहले टॉपिक पे जाने से पहले थोड़ा सा आपको बेस समझा देता हूँ कि हम ट्रिग्नोमेट्री जो डिज़ाइन की गई थी वो राइट एंगल ट्रायंगल के ऊपर बेस करी गई थी, बट हमने न्यूमेरिकल्स को या फिर इक्वेशंस को इजी करने के लिए किसी ना किसी तरीके से इसे राइट एंगल ट्रायंगल से उठा के हमारे पास के अंदर न्यूमेरिकल्स के अंदर वेव फॉर्म्स के अंदर भी उतार दिया, क्योंकि सिमिलर हमें रिस्पॉन्स या सिमिलर आप ये कह दीजिए कि वेव फॉर्म्स मिल रही थी, तो हमारे लिए काफ़ी ईजी हो रहा था ट्रिग्नोमेट्री की हेल्प से उन कैलकुलेशंस को, न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करना। तो उसी का बेस जो है वो यही माना गया और हमारे पास के अंदर सिमिलरिटीज़ काफ़ी ज़्यादा बैठ रही थी, ठीक है। तो उस वजह से जो ट्रिग्नोमेट्री का जो बेस है वही इसे डिफाइन करेगा कि क्यों SIN 90 जो होता है वो आपके पास के अंदर ONE होता है। अब ट्रिग्नोमेट्री के बेस के अंदर जो SIN 90 जो आया है वो कहीं ना कहीं पे आया है राइट एंगल ट्रायंगल से। तो इस चीज़ को समझने के लिए हमें सबसे पहले लाना पड़ेगा राइट एंगल ट्रायंगल। तो चलिए एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ कर लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल जो है उसके अंदर क्या होता है, आपके पास के अंदर एक बेस होता है, एक हाइपोटेनियस होता है और एक परपेंडिकुलर होता है। ये राइट एंगल ट्रायंगल आ गया है हमारा। अब इसके अंदर हमारे पास में एक बेस होगा, एक परपेंडिकुलर होगा और एक हाइपोटेनियस होगा, ठीक है। सो ये तो हो गया हमारे पास के अंदर हाइपोटेनियस, ये हो गया परपेंडिकुलर और ये हो गया बेस। अब इसके बाद के अंदर इसके और इसके बीच के अंदर जो एंगल बन रहा है वो है आपके पास के अंदर 90 डिग्री, और इसके और इसके बीच के अंदर जो एंगल बन रहा है लेट सपोज दैट कि ये है थीटा। अब इससे क्या होता है कि हमें डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस हम बनाते हैं इनके रेशोज के। एक शर्त ये होती है कि जो दोनों हम लोग न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को मिला के एक जो रेशो बनाएंगे उसके अंदर दोनों सेम नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से अगर आप बनाएंगे आपके पास के अंदर तो छह तरीके के सेट्स बनेंगे ना जिसके अंदर कॉमन नहीं होगा। एक बन जाएगा आपके पास के अंदर पी बाय एच, एक बन जाएगा आपके पास के अंदर एच बाय पी, एक बन जाएगा आपके पास के अंदर बी बाय एच, एक बन जाएगा आपके पास के अंदर एच बाय बी, एक बन जाएगा आपके पास के अंदर पी बाय बी और एक बन जाएगा आपके पास के अंदर बी बाय पी। तो इस तरीके से करके छह सेट्स बन जाएंगे। वैसे तो अगर आप देखें प्रोबेबिलिटी या कॉम्बिनेशन परम्यूटेशन की हेल्प से तो इस तरीके से तो नौ सेट्स बनने चाहिए, बट हम लोगों ने क्या कहा है कि दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर जो हैं वो सेम नहीं होने चाहिए। तो इस तरीके से आपके पास के अंदर छह सेट्स बने। अच्छा, अब इन्हें क्या किया, डिफरेंट डिफरेंट नेम दे दिए गए। जैसे कि इसको नाम दे दिया गया आपके पास के अंदर साइन, इसको नाम दे दिया आपके पास के अंदर कॉस, इसको नाम दे दिया आपके पास के अंदर टेन। इसी तरीके से इसको नाम क्या दे दिया गया, कॉसेक, इसको नाम दे दिया गया सेक एक्स, इसको नाम दे दिया गया कॉट। ठीक है, अब इसके अंदर हम लोग इसे किस तरीके से डिनोट करते हैं, हम लोग इसे डिनोट करते हैं इस थीटा एंगल से, इट्स SIN थीटा. ठीक है, और यहाँ पे हम लोग एंगल लिख देते हैं कि sine theta is equals to P by H. यहाँ पे sine theta is equals to P by H, ये हो गया आपके पास के अंदर रेशियो। अब ये जो थीटा है, ये जो थीटा है ये आपके पास के अंदर कौन सा एंगल है, हाइपोटेनियस और बेस के बीच के अंदर जो एंगल बन रहा है वो एंगल ये है। अब हमारे आज का जो टॉपिक है वो डिस्कशन का ये है कि हमने जब SIN 90 कर दिया, मतलब कि इस एंगल को हमें 90 करना है। अच्छा, अब ये एंगल 90 कब पॉसिबल हो सकता है आपके पास के अंदर, जब बेस की जो डिस्टेंस है वो धीरे धीरे आप कम करना चालू कर दें। ठीक है, बेस की जो लेंथ है वो आप कम करना चालू कर दें। सपोज किया आपने बेस की लेंथ को ये ले लिया, तो कुछ ना कुछ आपके पास के अंदर एंगल जो है वो थोड़ा सा टूवर्ड्स 90 होना चालू होगा। ठीक है, जब आपने इस बेस की को और कम कर दिया तो ये आपके पास के अंदर और टूवर्ड्स 90 होना चालू हो जाएगा। ठीक है, जब आपने इसको और कम कर दिया तो ये आपके पास के अंदर और टूवर्ड्स 90 होना चालू हो जाएगा। ठीक है, इसको और कम कर दिया तो और टूवर्ड्स वो 90 होना चालू हो जाएगा, और कम कर दो तो और टूवर्ड्स 90 होना चालू हो जाएगा। ये आपने इस चीज़ को नोटिस कर पा रहे हैं ना कि ये जो एंगल है अब ये टूवर्ड्स 90 होना धीरे धीरे चालू हो रहा है। ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पे कि मतलब आपके पास के अंदर बेस टेंड्स टू जीरो पहुंचेगा तो कहीं ना कहीं पे ये बिल्कुल आपके पास के अंदर हो जाएगा पैरेलल टू बेस हो जाएगा। अच्छा, अब हाइपो पाइथागोरस थ्योरम के according P square plus B square whole under root is equals to होता है आपके पास के अंदर हाइपोटेनियस। जैसे ही आपके पास के अंदर b is equals to zero हुआ तो it's P is equals to H. और अब आप यहाँ पे जो इसका बेस, जो बेस फॉर्मूला है उसके अंदर आप जैसे ही पुट करेंगे sine 90 is equals to P upon P, और ये आपके पास के अंदर कट के हो गया ONE. तो that's why sine 90 is always equals to one. So I hope that कि ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और आपको अच्छा लगा होगा। Thank you very much.